नमस्कार साथियों स्वागा थे आप सभी का CVT पार्ट साला में मैं मारश मिस्ट्रा आप सभी की तयारी करवा रहा हूं प्यूटी पीजी हिंदी की और टार्गेट हम लोग का 24 का और हम लोग इस वार बात्चित करेंगे कि जो प्रीविश से पेपर पूछे गए हैं जिसमें 2021 की पेपर थे उनके बारें बात्चित कर रहे थे तो उसी स्रें खिला में जो आपको पेपर कोड है पेपर कोड आपका PGQ PG06 है और अब तक जिन्होंने निराला बैच जोइन नहीं किया है वो लोग जोइन कर लें जिसमें हिंदी की तयारी CVT PG के उद्देश चे आपको करवाई जाती है और इसमें जो साथ यूनिट्स में डिवाइड़ेट है आपका पूरा पार्ट क्रेम सारी यूनिट्स के स अब आपके और बहुत सारी जानकारियां जो आपको चाहिए होगी तो वीडियो का एक जो लिंक है वो डिक्स दिस्किप्शन में नीचे दिया गया है वहां से आप लोग वीडियो लिंक के माद्यम से पिसली सारी जानकारिया अप ले सकते हैं आज हम लोग बातचित यह पिछली क्लास ही कुछ वीडियो से जो आप लोग देख सकते हैं और अब भी कुछ-कुछ मजाग करवा रहे हैं तो इस मजाग के माहौल में आप भी पढ़ते रहिए मुझे भी अच्छा लगता है एनर्जी भी बनी रहते हैं उन्हों की उनसे बस एक ही गुजारे से कभ प्रिविश से पेपर के बारे में 2021 के बारे में और 2021 में पुर्षा गया था कि गीत गोविंद की रशना किसने की थी तो आप लोग बताना है तो इसका उत्तर है जैदेओ गीत गोविंद को लेकर बहुत सारे टिप्टेख ही है जैदेओ किसी और बाग विद्या अन्ने कभियों में नहीं थी ठीक है इसी के साथ हमारा अश्टचाफ सुरू होता है अश्टर छाप के संबंद में जैदेव के बारे में कहा था किसने सुक्ली जी ने, उस तक कि सुक्ली जी क्या है हिनिसायद के रिहास, किस की भूमिका की रूप में लिखा गया था हिन्दी शब्द शागर की भूमिका की रूप में लिखा गया था, अगला प्रिशन है हम बह चोटे लगे घाओ करें गंभीर यह किसकी पंगती है यह आपको बताना है वैसे मैं दूसरी पंगती बोल रहा था उसके विरिशनकार यह है तो आप लोग को बताना है बिहारी देव कबीर या तुलसिदास पहले चीज यह रचना जो है वो ब्रिज में है ठीक है ब्रिज भा लचना है बिहारी सप्साई ठीक है बिहारी सप्साई में रोने 713 दोहे लिए गए ड़्यक है इसका संपादन किया है जगनातास रत्ना करने हैं आप ना करने हैं और विश्णाठ प्रिसाद मिष्र ने भी किया है इसने विश्रनाठ प्रसाद मिस्र ने भी इसका संफाधन किया है तो संफाधन कुद्धों किये गई है और बहुत सारी टीकाय लिखी गई है और रामचृत मारस के बाद सबसे ज्यादा जिस पर टीकाय लिखी गई है तो वो है बिहारी ठीक है बिहारी ने बिहारी पर बहुत सारी टीकाय लिखी गई है माते आपको इसमें तो आपके लिए वीडियो अपयोगी है और बैच Då यह प्रिशित कर लेती हैं वह सारे बंदी कर लहते हैं मि उसमें अपको पता है कि जैसे है क्या चल रहाए किस तरीके से होते लोता है किसके लिए आप ungef endless इर रहें यह को बताया है कि कितने भागवं वाजित किया गया है तो चार भागवं, वाजित कर दिया जाता है . तो जो सही उत्तर होगा वह होगा रीतिकाल का रीतिर आत्मा काव्या ठीक है रीति का जो काव्य की आत्मा है वो क्या है रीति है यह किसका कथर वामन का कथर है मुझे से निकल गया तो लिख देते हैं रीतिर आत्मा काव्यश्य ठीक है यह वामन का कथर है कि काव्य की जो आत रe किया रेती होता है रीटी के अर्थ होता है अर्थ है इसका पृष्ण्ति अर्थ है तो यह है इतियोकर को की Option to से संबत सुक्ली जी ने इसका समय माना, आगे आप में बाचित करेंगे, कामाइनी, कामाइनी पर देखिए, आप से पृष्यक पोछे जाते हैं, हर्सान पृष्यक बनते हैं, और कामाइनी जो है, इसका प्रसम सर्ग कौन सा है, आपको बता दें, यह है प्रसाद की रशना का पंद्रा सर्ग है कितने सर्ग है पंद्रा सर्ग आपको बताना है पहला सर कौन सा है ठीक है जब विश्व में प्रिलाय आ रहा है प्रिलाय से हमारी जीवन की सुरुवात होती है और उसमें सृध्धा और मनु रहते हैं कौन रहते हैं सृध्धा और मनु रहते हैं मनु रहते और कामायनी प्रसाद की रशन है, उसका पहला सरग कौन सा है? तो स्रध्धा एडा, आनध्या चिंता. तो हमेशा आप देखिएगा किसी भी बात की शूरुआत एक चिंता से शुरू होती है. तो चिंता पहला सरग है. चिंता थीक है इसके बाद है चिंता आशा सिर्था काम वासन जा कर्म इशा इडा सुप्र संगर्श निर्वेद दर्संद रहाश आनन्द ये कितने हैं 15 सर्ग कितने हैं 15 सर्ग चिंता आशा सिर्था काम वासन लज्चा कर्म इशा इडा सुप्न संगर्श निर्वेद दर्संद रहेश आनन्द ये हैं 15 चिंता आशा सिर्था काम वासन लज्चा कर्म इशा इडा सुप्न संगर्श निर्वेद दर्संद रहेश और आनन्द ये कितने हैं 15 सर्ग है और इसके पहला सर्ग कौन सा है वो है चिंता चिंता से सारी बात शुरू होती है आगे हम लोग बाजिक करते हैं के हिंदी कभी अमीर खुषड़ों के गुरु कौन थे हैं देखे हिंदी के कभी जो पड़िसंद करी मान आते है और उनके गुरु कॉनते शेक परीद, निजामुदिन ओलिया, शेक मुदिन चिस्ति और वारिशार, आप लोगों बताने है सही विकलब कौन सा है, आपको पात सेकंड का समय है, एक, दो, तेन, चार, पांच, तो इसका सही आन उत्तर है, वो है निजामुदिन ओलिया, निज खुरो इनहोंने मुकर्या लिखी है, ठीक है, खालिक बारी की र endlessly, किसके खाल वारी की रहती है, यह वारवी तेरेवी सधी के थे, यह ठीक है, और यह आधीकाल में आते हैं, किसमें आते हैं, आधीकाल, सुपरजीन इनहे फोटिकल कभियों में रख्याएं, इसको? प्रिक्रण चार में शुक्ल जी ने अमिर कुस्रों को रखा हुआ है तो आपसे एक प्रश्ण बन सकता है इनकी दूशी रचने क्या एक खालिक बारी है जोने मुकरियां पहलियां भी लिखी है ठीक है समय 12-13 सभी है इनका आधी काल के अंतर गताते हैं फुटकल कभियों में है फिर चार में सुक्ल जी को सुक्ल जी ने अमिर कुस्रों को रखा हुआ है आगे हम बाचित कर लेते हैं कि अर्ष्ण शाब के स्थापक कौन थे अर्ष्ण शाब से प्रश्ण पोछा जाता है कब अर दो जाल चार के सभी की और विठलाथ के सिश थे उन्होंने ही अथाट शाब कीुस्था बड़ आठ की बड़ प्तर थे एक और इसमें सूरदास और कुम्बदास दोनों ही बलावा की सिशिते चार बल लबाचार की सिशिते वन्लावािश की बल लबाचार यात अर्विः में आपको जानना है तो वीडियो आपको अपलब्द हो जाएगी और जिन्हों ने निरालबे जोई नहीं किया है वनु जाइन कर लीजे क्योंकि उसमें बहुत सारी तयारियां कुछ ऐसे पॉइंट्स जो सहाथ में इस वीडियो में कबर ना कर सको लेकिन आने वाले दिनों म है वाकी 95 प्रस्थ हिंगी से तो इस पर यदि हम लोग अचिस तैयारी कर लेते हैं तो इसका फायदा यह होगा कि इसे बनने वाले और भी अन्य प्रस्थ है वह भी आने लगें वासित कर लेते हैं अगला प्रस्थ ये प्रस्थ नंबर है 29 टीक है प्रकदशी लेखत संग क आप लोगों को बता था कि एम पोस्टर्स में एम पोस्टर्स ले प्रोग्रेसिव तो राइटर एसोचीएशन इसके जो अध्यक्ष थे और यह लगनों में हुआ था ठीक है लगनों मेरी जान यह लगनों में क्या गया था ठीक है इसके अध्यक्ष प्रेमचन थे और यह अगला प्रिश्टन बाचीत कर लेते हैं कितने पाकिस्तान किसकी रचना है कितने पाकिस्तान बहुत अची रचना है मैंने पड़ी भी और इसके रचनाकार है कौन से बताना आपको भिश्मशायनी राजंद्रयाद अग्य या कमलिस्वर एक बात मता दूं यह उपन्यास ह कितने पाकिस्तान बात मैं कौन से रचना नहीं है कि इसे प्रिश्ट बहुत सारे पूच ले आते तो अंधेरे में बोल गलती चांद कम अटेड़ा है या असाद दिवीडा तो आपको पता है अंधेरे में एक लंभी कवता है यह तो एक हजार आठ पंक्तियों की कवता है इसी पिकार राम की सक्ति पूजा पूजा भी कविता है जो कि 252 पंग्डियों की कविता है तो एक अधार आठ कंदी कविता है यह भी भूल गलती भी लंबी कविता है चांग का उमरे टेड़ा भी लंबी कविता है यह काविशंग्रे है इसका ऐसलों सऐध्य जिनानरा किसकी है तो यह अधांगय के लंबी कविता है लेक तहीं पार हांगन के पार द्वार नामक कावे संग्रह में संक्लेत हुई थी कावे संग्रह जो कि 1961 में लिखा गया था और इसी को सहेत्य कैदी मिला था तो आपके इतने सारे प्रस्टित हो गए अगे ये तविता है साधिवीडा असाधिवीडा एक लम्मी करता है असाधिवीडा कावे संग्रय की रूप में है आगान के पाड़ द्वार में सकले थो थी उन्निसेट में और उन्निसेट चोण सट में इसको साहित अकाद मिल तुम इस तरफ मताओ ठीक है आगे अगला प्रेस्ट नहीं जो मारा 52 प्रेस्ट नहीं त्रिलोशन किस कावेधार की कभी है त्रिलोशन की बारे हमने आपको बताया था कि त्रिलोशन का दूसरा नाम था वास्देव सिंग वास्देव सिंग आप लोग बिलूब त्रिलोशन जो पढ़ते हैं उनको प्रगतिवादी कावेधारा में आते हैं त्रिलोशन आते हैं त्रिलोशन आते हैं त्रिलोशन अगला प्रेशन है कोड मार्शल किस विधा की रिशना है तो आपको पताना है कोड मार्शल किस विधा की रिशना है और बहुत ही अच्छी अगला प्रेशन है अरे आयावर रहेगा यार किस विधा की रिजन है अरे आयावर रहेगा यार किस विधान है तो यह आपका अरे आयावर रहे गया यार की रिफान है और झ от MEMER लिखा हुआ है तो अग्य का जो उपन्यास था वो तो दूसरा है लेकिन अग्य का जारी पुषाद दुवेदी जी कहते जिनको देडी दी कहते थे ठीक है और उनी ने कहा जाता है कि बार्वट की आत्म गथा के लिए प्रड़ेत किया था तो बार्वट की आत्म गथा के रूम में किसका है जासन क क्या बोलते है अचार हजारी पुसाद दुवेदी का यह हुपण नियास है अमरेशन आ घ्या कहान के लिए कोने बहुत अची कहाने है अमरेसर ठीक है और अमरेसर कहानी आप लोग पढ़ना चाहिए अमरेसर कहानी किसकी है और मैं चाहँगा कि आप लोग ही इस कांथ कर रेंगे अगली सब्सक्राइब कर सकते हैं कि अब होटři कर सकते हैं और बहुत ही कम प्राइज रखा गया है और आप लोगुकी तियारी के साहते जाएगी कि यह ऐप से आप लोग की तयारी आपको भी इत्र हीलिए दोक flesh क्लास ली जा रही है तो आप लोग दो घंटे उपस्तित रहे हैं उसको अच्छे सुनिए कोई भी वीडियो आपको एक बार में नहीं सिखाता है यह एक फैक्ट है आप किसी वीडियो को देखते हैं तो आपको कम सकम दो से तीन बार देखें ताकि जो भी प्रेशन बन सकते ह आपके दिमाग में बैठी जाएं और आने वाले तुरों में आप उन तैयारियों के साथ उन संभावरां के साथ अच्छे प्रदर्शन के साथ एक्जाम में अपने प्रदर्शन दे सकें तब तक लिए धन्यवाद जहन साथ लिए